आईए बात कर लेते हैं नेक्स्ट कॉलर से जी नमस्कार सुपागत है आपका कवीता कहां से बात कर रही है जी मैं कुरुक शेत्रा से बात कर रही हूं सवाल कीजिए हां जी हकीम साब से बात करनी है मुझे जी जी कवीता जी आदाब बता है क्या सवाल है हां जी सर यह मैं बहुत टाइम से विए दिककत हो रही है कि मेरे बाज्यू और बहुत पैंजो हो रहा है ह्श्ट मेरे मेरे कंगत कर देश है कि मीरे और मेरे पोरी से पर दो venus सब्सक्राइब कर लेती हूं तब थोड़ा रिलीड होता है अगर शादी कर लें तो ये अपना पी ठीक हो जागा सब कुछ है पलीजिम्मदारी से मैं कह रहा हूं आपको और शादी नहीं अगर आपको देर है तो फिर आप एक नस्खा बना लें और वो है आवला आवला सुकावा मिलता है आवला अलसी मेथी आवला अलसी मेथी और गौन मोरिंगा इन चारों चीज़ों को पौडर बनाएं और दो तीन गिराम सुबा दो तीन गिराम शाम खाएं तो आपको फायदा मुम्किन है जी इसी के साथ नेक्स्ट कॉलर है इंदू जोदपूर से हमारे साथ स्वागत है इंदू आपका जी एक तो यह में को ड्राइए इसके बहुत प्रॉब्लम है ड्राइनेस की इसलिए बहुत लुबे टाइम्स है ठीक है और के परिशानी है और डाइबिटेस भी है और कम बहुत ज़्यदा बनते हैं बहुत जी ठीक है एज अगर आप हैं तो एज और बता दीजए नमस्कार जी आदा एज बता दीजए अपनी एज एज सेवन्टी ठीकी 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 अच्छा दीए एक एक लीटर आप जैतून का सिर का खरीद लें और उसमें अद रक्का जूस निकाल के आदा लीटर मिला दे और जब भी पिए तो ऐसे बोतल को हिला लें और उसमें से तीन चमच दिन में तीन चमच रात में पानी में मिला कर पिए और बोतल को हिला जरूर लें तो आपको फाइदा होना मुम्किन है हेलप लाइन नमबर लगाता है फ्लाइश के जा रहे हैं दर्श को आप लोग इन पे भी कॉन्टेक कर सकते हैं अगर आप लोगों का कारेक्टर में कॉल नहीं लग पाता है ऐसे नुसके जिन्हें अपना के आप बड़ी से बड़ी परिशानी को दूर कर सकते हैं बड़ा सा बड़ा रोग अपना दूर कर सकते हैं लेकिन उसके लिए आप लोगों को उपचार अपनाने होंगे परहेज भी आपको करने होंगे इसे के साथ कुछ और कॉलर जुड़ गए हैं उसे बात कर लेते हैं जी नमस्कार सुपागत है आपका हाँ जी नाम बताईए कहां से बात कर रहे हैं जी बताईए क्या परिशानी है कितने दिन दवा लिये हैं हाँ आपका पहले भी शायद फोन आया था मैंने आपको बताया था कि परिशानी है जी ये एन फॉर फाइंडी तकली पहर सुनो जाते हैं तन्ने में दिनकत है दद जो है आट दश दिन रहता है किसी किसी को ज़्यादा होता है और बहुत सबर करने की ज़रूरत है आपको चार पांच महीने अगर आप लगातार इलाज करें तो कुछ नजर आएगा बहुत ज़्यादा तकलीफ हो तो अलोपेटिक दवा साथ में ले सकते हैं युनानी से आप उमीद रखें लंबे इलाज की और बेशतर लोगों को वाई दिन में कुछ नकूर रिजल्ट आता है अगर आप दवा खाते हैं कोई अलोपेटिक और वो कम हो गई है या कम खानी परती है समझ लिए फायदा शुरू होगा क्यों कोई इसमें थोड़ा सा फायदा रोजा नहोता है अगर आपको फायदा तलाश करना है तो आपको यह देखना होगा कि आप यह अलोपेटिक दवा कुछ कम हुई या जादा हुई अगर जादा हुई अलोपेटिक दवा तो आपको दर्द बढ़ावा है अगर कम हुई है तो आपका दर्द कम हुआ है चलिए नेक्स कॉलर हैं, विजय जार्खंड से हमारे साथ, स्वागत है विजय आपका? हान जी, सवाल कीजिए. हान, सवाल है, शुगर दढ़ा हुआ है. ठीक है. क्या उम्र है मरीज की? उम्र साथ एक्षर साल. जी, शुगर की दवा कोई ऐसी नहीं होती कि मुस्तकिल फायदा कर दे. शुगर की दवा हमेशा लेनी पड़ती, अगर फिर भी कंट्रोल नहीं आरी, वो दवा लेने के बावज़ूद, तो वो तो लेते ही रहे हैं. और तीन चम्मच जैतून का सिर्का सुबा, तीन चम्मच शाम को अगर आप पानी में मिला कर पिएंगे, तो आपकी शुगर कंट्रोल होना मुम्किन है. तो बिल्गुल आपके शुगर कंट्रोल जरूर हो जाएगी, बसी परहेज कीजेगा, ये नुसके आप अपनाएगा, जो अभी हकीम साहब ने आपको यहाँ पर बताए हैं. इसी के साथ नेक्स्ट कॉलर से बात कर लेते हैं. जी नमस्कार, स्वागत है आपका. बिंतु स् मैं ऐसे गड़ बता जक्रंस ही रहती है पूरे बदन में. सोल्डर में, हाथों में, हुलियों में, पैरों में, मतलब पूछने बढ़ने में दिखत रहती है. जी वे वोई घर लें उसका. चो दिखिए, अलसी लें 400 ग्राम, और 100 ग्राम आपको लेना है गौनसिया. अलसी क आप खाएं तो आपको फाइदा होना मुम्किन है. आप सभी को बोलते हैं कि raw material अपने घर में लेके आईए, खुद PCA और फिर उसका सेवन कीजिए. कई बर आप लोगों सुन नहीं पाते हैं या no down नहीं कर पाते हैं तो उसके लिए आप लोगों के पास विकल्प है. हेल्प लाइन नंबर लगता फ्लाश किये जा रही हैं आप लोग इन पर कॉंटेक कर सकते हैं और जो दर्शक कारिकरम में जुड़ते हैं आप लोग कॉपी पैन लेके जरूर बैठेएगा और बार बार कहना चाहूंगी परहेज आप लोगों को जरूर करने हैं. इसी के सा जो आप अपने दर्शकों के लिए इतना कुछ बता रहे हैं. शुक्रिया आपका भी बहुत-बहुत. हां जी. सार मुझे दो सवाल कुछने हैं एक अपने लिए और एक अपनी बेती के लिए. ठीक हां जी. हां जी. फर्स्ट अफल मेरी बेती सार वो चार साल किया और उसक इन में सिर्फ एक अधी रोटी खाती है और पानी पीती है. बज वो खाना छोड़ देती है, सार. वो बाई बर्च भी वीक थी, उसके बाद भी उसने उपर की फीड नहीं ली, सार. और मदर फीड मेरी आई नहीं. ठीक है, ठीक है. हां. और बताजी कुछ. कॉल्ड हो जात है. दूसरा भी पानी उसको ठंडा फील होता है. अब गर्मियों में भी सार. ठीक है, ठीक है. अपना बताइए. हेर फोल बहुत ज़्यादा हो लिए, सार. अन मेरी टाइम में भी होती थी, मेरे 22-30 परसेंट रह गये थे. जब मैं 17-18 सार की थी, तब ही हेर फोल स्टार्ट हो एक था, सरू. और फिर मेरे को, जब मेरी शादेर, जो मैंने कंसीड किया, तो वह बिल्कुल सिंगल फोल भी नहीं हुआ. वह नाइन मंथ में जब मेरी पेटी होने वाली थी, तब मेरो सिंगल है फोल नहीं हुआ. लेकिन उसके दो मेने बाद के होने की और अब तक चार सा लोगे इतना हियर फोल हो चुक है कि सिरफ 5% रहा गया सर में इस बात चीक है अच्छा दिखिए अब आप जो है एक नारियल पानी लिया लें रोजाना और उसमें आधा ग्राम गौन मौरिंगा मिला दें यह मिला दें या गौन मौरिंगा अरो मैटेरिल आता है जरा नकली भी आता असली लेना तो अधा ग्राम या उससे भी कम गौन मौरिंगा खाएं और यह एक नारियल पानी पीएं तो आपके बाल काफी क्रोध कर सकते हैं अब बच्ची के बारे में ज़्यादा फिकर मन हूँ और बच्ची को तो एक खुद बना लीजे एक माजून बना और वो इस तरह हैं कि सो ग्राम आपको अलसी लेनी है इसको हलका सा भून के पाडर बनाएं सो ग्राम अलसी सो ग्राम उनाब उनाब एक बेर होता है जो आसानी से मिल जाता है इरान इरानी बेर भी होता है लाल होता है बलकुल सुर्ख शादी के जोड़ी की तरह उनाब सो गिराम अलसी सो गिराम और लिसोडा सो गिराम और इसमें 20 गिराम जो आपके किचन में पीपले होती है ना लंबी लंबी आप लोग बहुत कम इस्तमाल करते हैं उन्हें बड़े काम की चीज़ है तो 20 गिराम पीपले पीछ लें अब यह सफू बन गया अब यह पाउडर बन चटा दिया करें उली पर लिया और चटा दिया उली पर आदा चम्मच इसके खुराक है चोटे बच्चे की और कई बार खिला यह दिन में दो तीन बार दूद बना है उसके लिए दूद मत दीजे कुछ दिन और पानी पीती है तो बहुत अच्छा तो काफी टाइम अधिया उसके मेरे और मेरी हमषे फांच-एक फीपटी तूंज अपनी हमआई बढानी हे टी चरादी का वैसे हाइट बढ़ाने की उम्र को आपने क्रोस कर लिया अभी मुम्किन नहीं है आपकी हाइट बढ़ाना और ज्याद हाइट जो 13-14 साल में अगर आप फोन करते तो आपकी हो जाती 5-6, 5-7 इतनी भी हो सकती थी लेकिन अब कोई भी दावा करे तो गलत है अब हाइट का बढ़ना नड़कियां को 16 साल तक कोशिश करनी चाहिए जैन्स को 22 साल तक भी कोशिश कर सकते हैं अब आपने अपनी सेहत अच्छी कीजे अपना अखलाग अच्छा कीजे अपने आच्र काला गोरा से कुछने जितना किताबें आपके अंदर होगी जितना भाईचारा आपके अंदर होगा इतनी आप काबिल होगी और उसी का लोहा मनवाई जो आपकी हाइट है तो चलिए बहुत अच्छी बात आपको यहाँ पे हकीम सहाब ने बताई है आप इस पे गोर परमा देखा है कि बिना खाए अंगिनर डगारे आती हैं कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जो कुछ भी खाते हैं खाते ही मोशन जाते हैं ऐसे लोगों के लिए क्या कुछ नुस्के हो सकते हैं घरेलू और ऐसे लोगों को दिक्कत परिशानी आती क्यों है कुछ भी अगर परिशानी इंसानों को आती है तो जायतार उसनकी अपनी गलती होती है मैं आपको बताओं कि मैंने एक जबाने में बाहर का बहुत खाना खाया लेकिन मैं मजबूर था मैं अकेला बॉम्बे रहा 20 साल तो बाहर का खाना खाया मैंने मेरे साथ कोई ने था तो जो लोग भी बाहर का खाना खाते हैं घर में अगर खाना बनाने वाला कोई आपसे महबबत करने वाला है तो मैं उनको बदनसीब कहता हूँ बिल्कुल और आज मैं देली में रहता हूँ तो मेरे घर वाले में शाथ रहते हैं तो मैंने बहार का खाना कब खाया था मुझे मालूम ही नहीं तो एक सबसे बड़ा है बहार से खाना खाना दूसरा सबसे बड़ा परिशानी है कि बहार के पिसे पिसाए मसाले का घर में इस्तमाल होना महिलाओं के लिए ये बहुत बुरी बात है कि वो पिसे पिसाए मसाले बजार के इस्तमाल करें इससे भी हमारा पेट उमेदा और हजब मतासिर होता है आप घर में मसाले पीशा करें, मेरा आप से गुजारिश है और पेट के सिस्टम को ठीक करने की दवाएं बहुत अच्छी है आप अगर निसका पूछा है तो बता सकते हो हमारे साथ रविंदर हैं चंडी गर से स्वागत है आपका नमस्कार नमस्कार अधर नमश्कार आधर शर्स मेरा naam अलएंड़ जी है में चंडी को जी पोर रहा है सar मरत मेरे इक गुट्ण हमें में लेइं दर्द तरहा था है वो में उससे अच्छी अपने जीवन में दवा नहीं देखी, एक रौ मेटेरियल है, अगर मिल जाता है पंजाब में तो बहुत अच्छा है नहीं तो दिली में मिल जाता है, और वो है गॉन्ट सिया कहते हैं, हम लोग काला गॉन्ट भी कहते हैं आसान ज़वान में, आदा गिराम सुबह, आदा गिराम शाम खाएं, और आप देखेंगे कि आपको रोज आना थोड़ा फाइदा होता है, आट दिन बाद फाइदा शुरू होता है, थोड़ा सबर करना है, क्योंकि यह औरिजनल चीज है, वज़ा कुछ लोगों को एक दो चार छे दिन के लिए बढ़ जाता है, जैसे इस प्रोगराम में भी कई कॉल आए तो उनको भी झापरा राखाएं, जिसका बढ़ता है उसका भी जरूर फाइदा होता है, और जिसका कम होता है उसको भी जरूर फाइदा होता है, लेकिन युनानी में आप चाहे आपको एकी महीनें फाइदा हो लेकिन उम्मीद ना रखे युनानी से एक महीने फाइदे कि किसी को जल्ली भी होता है फाइदा होने के बावजूद तीन चार महीने आप दवा खाएं तो युनानी में आना चाहिए बेसबर होगा इसमें कोई वो नहीं हिस्सा और किसी का दर्द बढ़ जाए तो शिकायत ना करें यह अच्छी अलामत है कि उसका दर्द बढ़ा यानि युनानी काम कर रही दवा काम कर रही है आप उसे दो चार दिस सबर करें अगर नई बरदाश होता दर्द यह बढ़ाती भी दर्द को दो चार दिन के लिए तो आप एलोपेटिक दवा इसके साथ में ले सकते तब आपका काम चल पाएगा शिकायत ना करें बलके यह अमल करें तो आपको फायदा मुमकिन है